उनको वैसी पटकनी उसी विधानसभा में कोई दे या ना दे, युवा समृद्धि दल का कैंडिडेट देगा कि वो विधानसभा का मुंह नहीं देखे। जो अपने धर्म को गाली दे सकता है वो किसी को गाली दे सकता है। तो पहले कुशवाहा समाज को यह तय करना चाहिए कि ऐसे व्यक्ति को जूते से मारकर भगाए अपने बीच। न वो राम को मानने वाले हैं, न कृष्ण को मानने वाले हैं, अब तो वो ईसाई धर्म को मानने वाले हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Live और मैं हूं हमजा अब्बास। देखिए, Bihar की सियासत में जो है तूफानों का जो सिलसिला है वो लगातार जारी है। बयानबाजियों का सिलसिला जो है ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा है। इसी बीच इंडिया गठबंधन के नेता आरजेडी के विधायक फतेह बहादुर सिंह ने माँ सरस्वती पे जो है बयान दिया है, जिसको लेकर के सियासत काफ़ी तेज़ है और सियासत तूल पकड़ चुकी है, जिस पर एनडीए ये कह रही है कि जो गठबंधन के लोग हैं वो हमेशा सनातन की बेइज्जती करते रहते हैं, सनातन पे जो है कुछ ना कुछ जो है बयान देते रहते हैं। इसी मामले पर हमारे साथ बात करने के लिए युवा समृद्धि दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित सिंह हैं। कैसे देखते हैं सर इसको?
देखिए, सर्वप्रथम आपके कैमरे के माध्यम से प्रदेशवासियों सहित देशवासियों को नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामना, बधाई, सबका मंगल हो। और ऐसे कुबुद्धि लोगों का जिनके ऊपर किसी प्रकार, किसी तरीके से माँ सरस्वती का आशीर्वाद जिनको प्राप्त नहीं है, तो वैसे लोगों को ईश्वर सद्बुद्धि दे। और जो वो सनातन पे, उसके पहले वो माँ दुर्गा पे टिप्पणी किए थे, उसके बाद माँ सरस्वती पे टिप्पणी किए। एक जनवरी को प्रकाष्ठा तब हो गई जब एक जनवरी को राजद प्रमुख के आवास के ठीक सामने एक बड़ा सा पोस्टर लगाकर और मंदिर पे हमला किया गया। उनका टारगेट राम मंदिर था। तो आपको बड़ी आश्चर्य होगी कि जो व्यक्ति अपने आप का नहीं हो सकता है, अपने कुल की बेइज्जती कर सकता है, तो वह किसका होगा? वो विक्षिप्त प्राणी है। अब, अब वो कैसे अपने कुल का नहीं है? प्रभु श्री राम के बेटे लव और कुश, उसी कुश के वो वंशज हैं, उसी कुश के वंशज हैं। लेकिन वोट की खातिर, चूंकि डेहरी विधानसभा में इलियास हुसैन साहब जीतते आते थे, किसी कारणवश राजद ने उनको टिकट नहीं दिया, वो नहीं लड़े या क्या हुआ, वो अंदरूनी मामला है। अब ये अपने वोट की खातिर अपने दादा परदादा को भी गाली दे रहे हैं। तो जो व्यक्ति अपने कौम को गाली दे, अपने जन्म को गाली दे, अपने कोख को गाली दे, अपने पूर्वजों को गाली दे, तो वो विक्षिप्त प्राणी है। उस पर क्या बात करना, कौन पूछता है वैसे लोगों को। और एक बात स्पष्टता के साथ मैं बता देना चाहता हूं, ऐसे लोगों को ही जो समाज को बांटने वाले लोग हैं, धर्म जाति संप्रदाय के आधार पे, वैसे लोगों को ही ठीक करने के लिए ना युवा समृद्धि दल का गठन हुआ है। और आप ऑन द रिकॉर्ड में लिख कर कह रहा हूं कि 2025 के चुनाव में उनको वैसी पटकनी उसी विधानसभा में कोई दे या ना दे, युवा समृद्धि दल का कैंडिडेट देगा कि वो विधानसभा का मुंह नहीं देखेंगे। वो कहीं लिख कर रख लें।
रही बात सनातन पे किसी की भी टिप्पणी करने की, किसको अधिकार है भाई सनातन पे बोलने का? किसको अधिकार है मुस्लिम धर्म पे बोलने का? किसको अधिकार है किसी अन्य धर्म पे बोलने का? हर को सम्मान करना चाहिए, लेकिन वो बोल सकते हैं, अगर बोलना है तो ईसाई धर्म पे बोले ना, बोलेंगे इसलिए कि जो वर्तमान उनके राजनीतिक पिता हैं कल उनका पर कतर देंगे। तो वो सनातन सबसे सहनशील है ना, बोल कर देखें, बोल के देखें और अन्य धर्मों पे तब। लेकिन ऐसे लोगों के बातों को तुल भी नहीं देना है और उनकी बातों को तवज्जो नहीं देनी है। जो अपने बाप को गाली दे सकता है, कोख को गाली दे सकता है, जो अपने धर्म को गाली दे सकता है, वो किसी को गाली दे सकता है। तो विक्षिप्त प्राणी और विक्षिप्त के लिए सब माफ है। वैसे लोगों को बोलने से सनातन को कोई फर्क पड़ता है क्या? जितना, जिसका इतना बड़ा अखंड साम्राज्य है, तो कोई मतलब नहीं बनता है।
इसी को लेकर के राजद प्रवक्ता मनोज झा हैं, उन्होंने कहा, प्रेस कॉन्फ्रेंस किया कि जो फतेह बहादुर सिंह हैं, उन्होंने जो पोस्टर लगाया है उसमें उन्होंने मंदिर और स्कूल को लेकर के लगाया है, ना कि किसी धर्म को लेकर के बयान दिया। उन्होंने कहा कि मंदिर जाने से अच्छा स्कूल जाएँ लोग, पढ़े लिखे, ताकि जो है आगे बढ़ सकेंगे।
हम्म, नहीं सही बात है, लेकिन मनोज झा जी कहने के लिए प्रोफेसर हैं और उच्च सदन के सदस्य बन गए, ये दुर्भाग्य है इस देश का। अरे भाई, पहले माँ के गर्भ से जब पैदा होते हैं तो संस्कार मिलता है। संस्कारों का लालन पालन कहाँ से मिलता है? संस्कार आपको कहाँ से मिलता है? मंदिर एक स्थान बनाया गया है, मस्जिद इबादत का एक स्थान है, चर्च एक स्थान है, जहां जाते हैं तो आप अपने संस्कारों से रूबरू होते हैं। तो पहले संस्कार नहीं और पहले पढ़ाई, ये हमारे यहां है क्या? पश्चिमी संस्कृति में भी नहीं है और हमारी तो बुनियाद ही है। पहले संस्कार पे हमारी बुनियाद है, वहां सिखाई जाती है। तो संस्कार विहीन है तब ना अपने पूर्वज को गाली दे रहा है लोग। अरे भगवान राम कौन है? आखिर किसके संतान है? कुश उनके कौन हुए? कुश के बेटे ये हैं। तो पहले कुशवाहा समाज को यह तय करना चाहिए कि ऐसे व्यक्ति को जूते से मारकर भगाए अपने बीच से, और या तो वो व्यक्ति समाज से माफी मांगे, ठीक है ना। और मनोज झा जैसे व्यक्ति, वो अभी अभी राज्यसभा जाना है, राज्यसभा उनका जा रहा है, तो पहले ठाकुर पे विवाद किए, अब वो ज्ञान बांट रहे हैं, ज्ञान बांट रहे हैं तो पहले कहिए ना, आज लिख कर दे दीजिए हाई कोर्ट में, पब्लिक डोमेन में, कि हम जब शमशान जाएंगे तो हमको दफना दिया जाएगा, हम मान लेंगे आपकी बात। वो लिख कर दे दे मनोज झा कि हम शमशान जाएं तो हमको दफना दिया जाए, मानेंगे वो? नहीं मानेंगे। वो लिख कर दे दें कि राबड़ी आवास में, लालू आवास में अगर किसी प्रकार की कोई भी पूजा होगी तो हम उसमें शरीक नहीं होंगे, हम इस आवास में पैर नहीं रखेंगे। क्यों गए थे? वो अपने नेता पे उंगली उठाएं, पहले पूछें कि तिरुमला के मंदिर में क्यों गए थे, क्यों बाल दान करके आए आदरणीय तेजस्वी जी, तेज प्रताप जी, आदरणीय लालू जी, उनकी बच्ची क्यों मुंडन संस्कार क्यों करवाए, जब मंदिर जाना ही नहीं चाहिए, मंदिर में कुछ नहीं हासिल होता है तो क्यों गए थे? पहले अपने नेता से पूछो ना यार।
पहले अपने नेता से पूछो, आधा धर्म तो बदल ही चुके हैं, तो उन्हीं से पूछ लो, उसके बाद हम पे सवाल उठाना।
राम मंदिर का उद्घाटन होने वाला है, जिसको लेकर के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तमाम जो मुल्क के आवाम हैं उनसे कहा है कि 22 तारीख को सब कोई अपने घर में दिया जलाए और भगवान राम का जो है स्वागत करे, जिस पर आरजेडी ने कहा है कि हम लोग बापू के राम को मानते हैं, नरेंद्र मोदी मालूम नहीं किस राम को मानते हैं।
अब वो बापू के राम को और बापू के कृष्ण को राम एक ही हैं और कृष्ण भी एक थे, ठीक है। तो ये तो अब ना कृष्ण को देखिए बहुत ज़्यादा उसमें जाएंगे ना तो इन पे उंगली उठ जाएगी, न वो राम को मानने वाले हैं ना कृष्ण को मानने वाले हैं, अब तो वो ईसाई धर्म को मानने वाले हैं, अब तो ईसाई धर्म को ज़्यादा प्रमुखता से मानेंगे, वो क्रिसमस ज़्यादा प्रमुखता से मनाएंगे, तो अपने धर्म को तो वो आधा आधा बांट लिए, तो अब उन पर विशेष कुछ बोलने की आवश्यकता नहीं है।
नीतीश कुमार को लेकर के सियासत जो है काफ़ी गर्म है। कहा जा रहा है कि वो अपने गठबंधन ही के लोगों से नाराज़ होते रहते हैं वक्त वक्त पे, जिसको लेकर के गठबंधन ने अब एक बड़ा फैसला लेने का इकरार किया है। कहा है कि हम लोग उनको संयोजक बनाने के लिए तैयार हैं इंडिया गठबंधन में। कैसे देखते हैं इसको?
देखिए, अब ये इंडिया गठबंधन जो बना है ना, अब माननीय मुख्यमंत्री जी ठीक है उसके प्रणेता हैं, उसको उसके बीज लगाए हैं, लेकिन पाप की गठरी को मुख्यमंत्री जी कितना दिन ढोएंगे? एक इनको छोड़ दिया जाए तो सब तो दागदारे हैं उसमें, सब लड़ेगा सिर्फ अपना दाग बचाने के लिए कि किसी प्रकार केंद्र में हमारी सरकार बन जाए कि सीबीआई से पाला छूटे। फैक्ट है कि कहते हैं दुरुपयोग हो रहा है सीबीआई का, लेकिन एक आम जनता क्यों नहीं त्रस्त है सीबीआई से? उस पर आपको क्यों नहीं परेशानी है, हमको क्यों नहीं परेशानी है, उन्हीं को क्यों है? कोई न्यायालय उनको कन्विक्टेड क्यों करती है? जब सीबीआई गलत है जाते हैं तो कन्विक्टेड हो जाते हैं, दूध का दूध पानी का पानी होकर क्यों नहीं निकलते हैं? तो अब इंडिया गठबंधन में संयोजक बनाए या जो करें, माननीय मुख्यमंत्री जी का अंतिम चरण राजनीति का चल रहा है और हम लोग यही नए वर्ष में उनके लिए ईश्वर से कामना करेंगे कि ईश्वर उनको दीर्घायु बनाए और स्वस्थ जीवन दे, ताकि वो मार्गदर्शन कर सकें। बाकी अब किस रूप में देश का मार्गदर्शन करते हैं उनकी जरूरत तो है देश को, लेकिन किस रूप में करते हैं वो भविष्य तय करेगा।
आने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर के क्या आपकी तैयारियां हैं?
जी, हमारी तैयारियां हैं जो ऑन द कैमरे पर नहीं कही जा सकती है, लेकिन तैयारियां हैं। दल है तो चुनाव भी लड़ेगा। हम अभी पूरे तरीके से संगठन पे फोकस कर रहे हैं और लगभग लगभग संगठन कंप्लीट की स्थिति में है। प्रखंड लेवल तक हम पहुंच चुके हैं, पंचायत हमारा बाकी है। तो हम 2024 से ज़्यादा 2025 को महत्व देते हैं, क्योंकि बिहार में युवाओं की सरकार बनवानी है तो बनवानी है और इसी लक्ष्य के साथ हम काम कर रहे हैं।
ये थे हमारे साथ युवा समृद्धि दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित सिंह, जिन्होंने साफ साफ कहा है कि बिहार में अगर युवाओं की सरकार बनानी है तो हम लोग की मुहिम वही है, हम लोग आने वाले वक्त में बिहार को युवाओं की सरकार देंगे। ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए Bharat Live. शुक्रिया।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।